हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका सिटी फेस टू फेस में। मैं हूं आपकी होस्ट सुखबीर सिमी और आज हमारे साक्षात्कार में हमारे साथ हैं IG Rohtak range Shri Navdeep Singh Virk ji, जिनसे हम जानकारी लेंगे कानून व्यवस्थाओं के बारे में, पुलिस द्वारा उठाए जा रहे कदमों के बारे में और कोशिश करेंगे उनकी पर्सनल लाइफ में झांकने की और प्रेरणा लेंगे कि किस तरह से वो इतने बड़े ओहदे पर पहुंचे। नवदीप जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस शो में।
Thank you.
तो नवदीप जी, सबसे पहले बात करेंगे आपकी पर्सनल लाइफ की। बहुत सारे लोग क्यूरियस होते हैं जानने के लिए कि आखिरकार इतने बड़ी पदवी पर एक इंसान पहुंचता कैसे है, तो आपने कितनी मेहनत करी इस कुर्सी तक पहुंचने के लिए?
देखिए, कितनी मेहनत की इसका तो खैर क्या बताया जा सकता है, बट सिंसियरली अगर आदमी काम करे और अगर अपना एम उसके सामने रखे और उसको एम को पाने के लिए मेहनत करे तो कहीं पे भी पहुंचा जा सकता है। यही मेरा एम था और जो कॉलेज में, स्कूल में जो पढ़ाई की या उसके बाद जो मेहनत की, उसके कारण यूपीएससी का एग्ज़ाम क्लियर किया। उसके बाद इंडियन पुलिस सर्विस में हरियाणा काडर मुझे अलॉट हुआ और उसके बाद आज करीब 22-23 साल हो गए हैं हरियाणा में और भारत सरकार में मैंने नौकरी की है।
जी बिल्कुल, तो आपका जो डेली रूटीन है वो बहुत ज़्यादा बिजी रहता होगा, बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल होगा आपका। तो पूरा जो डेली रूटीन है उसके बारे में आप बताएंगे कैसे अपनी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को आप मीट कर पाते हैं?
पुलिस ऑफिसर्स खासकर जो फील्ड जॉब्स में हैं या डिस्ट्रिक्ट एसपी हैं या पुलिस कमिश्नर हैं या रेंज आईजी हैं, उनका डेली शेड्यूल काफ़ी बिजी रहता है, काफ़ी पैक्ड रहता है, क्योंकि सुबह से ही टेलीफोन वगैरह आने शुरू हो जाते हैं और दिन में लोग मिलने आते हैं, ऑफिस का काम भी रहता है, law and order situations रहती हैं, तरह तरह की स्ट्रेस रहती है। तो पूरी तरह से आ, मेरी समझ में फैमिली को कम टाइम दे पाते हैं, लेकिन सुबह या शाम अपने लिए थोड़ा टाइम निकाल के थोड़ा आदमी एक्सरसाइज करे, वर्कआउट करे, योगा करे, मेडिटेशन करे, कुछ भी कर सकता है। वो करने से आदमी का संतुलन बना रहता है। तो मेरी भी कोशिश रहती है वीक में तीन चार बार या पाँच बार कुछ एक्सरसाइज के लिए टाइम निकाला जाए, ताकि आदमी फिटनेस और एक मेंटल मेंटल बैलेंस मेंटेन रहे।
फिटनेस बहुत इम्पोर्टेंट है। जी बिल्कुल, और जिस तरह से देखा जाए कि अब डेली रूटीन की बात हो रही है, फैमिली को आपने बताया आप टाइम नहीं दे पाते, तो ट्रांसफ़र जो लगातार होते रहते हैं वो प्रॉब्लमेटिक होते हैं कहीं ना कहीं फैमिली के लिए?
हाँ, थोड़ा डिस्टर्बेंस तो होता है, बट अब it's part of life, तो आदमी एडजस्ट कर लेता है।
हैबिचुअल हो जाता है। जी, तो हम बात कर रहे हैं रेंज के सभी ज़िलों की कानून व्यवस्था को, और आपको ये कानून व्यवस्था संभालनी होती है, क्या-क्या चुनौतियां आप फेस करते हैं, क्या-क्या चैलेंजेस आते हैं, क्योंकि कहाँ कहीं पर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस की ज़रूरत होती है और किस तरह से सारे जो पुलिस ऑफिसर्स हैं उनको डिप्लॉय किया जाता है, क्या स्ट्रैटेजी आप यूज़ करते हैं?
देखिए, मेनली जो आजकल पुलिस को प्रॉब्लम आती है वो मौके पे law and order situations को संभालने की आती है। पिछले कुछ सालों में हमने देखा कि जैसे देश में माहौल बन रहा है, ह्यूमन राइट्स की तरफ ज़्यादा लोग जागरूक हो रहे हैं, तो उसके चलते अब पुलिस के पास फोर्स यूज़ करने की ऑप्शंस कम रह गई हैं फॉर वेरियस रीजंस। फायरिंग करना या डंडा चलाना, इस तरह की ऑप्शंस कम रह गई हैं, तो उसके चलते हमें बातचीत के ज़रिए या और दूसरे तरीक़ों से, सॉफ्ट मेथड से हमें।
सॉफ्ट मेथड्स के बारे में बात करें तो क्या हैं वो सॉफ्ट मेथड्स? क्योंकि कई बार बातचीत के जरिए मुद्दा सुलझता नहीं है, लोग नहीं मानते हैं, तो अल्टरनेट तौर पर आप क्या?
नहीं, देन इन दैट केस तो मतलब जैसे वाटर कैनन का इस्तेमाल है या टीयर गैस का इस्तेमाल है, उस तरह की चीज़ें हमें करनी पड़ती हैं और वो हमारा हमारी ड्यूटी भी है law and order मेंटेन करके रखना। लेकिन वो सबसे बड़ी चुनौती है मौके पे law and order situation को संभालना। उसके बाद जो नंबर टू पे प्रायोरिटी है वो नॉर्मल जो क्राइम सिचुएशन है, जो हीनियस क्राइम्स हैं, चेन स्नैचिंग है, बर्गलरी है या रेप है, चोरी है, motorcycle theft, motor vehicle theft है, तो इस तरह की चीज़ों को संभालना एक मैं समझता हूँ सेकंड नंबर की प्रायोरिटी है। और उसके बाद लोगों में जो कॉन्फिडेंस एक बिल्डअप करके रखना, कोई इंडिविजुअल किसी की प्रॉब्लम है उसको सॉर्ट आउट करना, वो सब थर्ड प्रायोरिटी में आता है।
रोहतक में आप अभी इस टाइम पोस्टेड हैं। रोहतक अ, माना जाता है कि अ, जाटों का गढ़ कहा जाता है इसको, तो आप कभी थ्रेटन्ड फेस नहीं करते हैं अपने आप को कि जिस तरह से माहौल पिछले कुछ सालों में हरियाणा में बना था तो और आपको सारा law and order मेंटेन करना होता था, तो कभी आपको घबराहट या डर हुआ, कभी थ्रेटन्ड फेस किया आपने?
देखिए, मैंने अपनी नौकरी रोहतक से ही शुरू की थी और मैं एसपी सोनीपत रह चुका हूँ, एसपी झज्जर रह चुका हूँ, रोहतक में बहुत साल नौकरी कर चुका हूँ, तो मुझे तो घर जैसा एहसास होता है, मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। और यहाँ के जो बाशिंदे हैं इस पूरे रीजन के, मैं कहूँगा, वो एक साफ छवि वाले अधिकारी को और जो निष्पक्ष काम करता हो उसकी बात मानते हैं और मुझे कभी कोई प्रॉब्लम इस विषय में नहीं आई।
तो law and order की बात हो रही थी, आपने बताया कि चेन स्नैचिंग और रेप जो जैसे हीनियस क्राइम्स हैं, बहुत ज़्यादा हमारा अ, जो लॉ है मुझे लगता है बहुत सॉफ्ट है ऐसे क्राइम्स के लिए। आपको नहीं लगता कि कुछ अ, कड़े कदम उठाने की ज़रूरत है?
देखिए, लॉ बनाना हमारा काम नहीं है, वो पार्लियामेंट का काम है, मैं उस पर टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा। मैं समझता हूँ लॉ काफ़ी हद तक ठीक है हमारे देश में। आ, अगर हम उसको एनफोर्समेंट जो पूरा जो लीगल सिस्टम है, जिसमें police is just a small part but a but a important part, तो अगर हम जैसे जो प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट है, पुलिस डिपार्टमेंट है, और जब कोर्ट्स के पास जाता है, सारे अंग अपना काम ठीक से करें तो मैं नहीं समझता कि कोई ऐसी दिक्कत वाली बात है। बाकी जहाँ तक क्राइम की बात है, वो जहाँ भी ह्यूमन बींग्स होंगे, आदमी होंगे, क्राइम तो होगा। और मैं समझता हूँ अगर आप विदेशों की न्यूयॉर्क या लंदन जैसे विकसित जो शहर हैं उनसे अगर कंपेयर करें तो इंडिया में क्राइम काफ़ी कम है, तो ऐसी कोई चिंता का विशेष मुझे दिखता नहीं है।
जब आपने जिम्मेदारी संभाली थी, यहाँ का पदभार ग्रहण किया था, तब की जो अ, व्यवस्था थी और अब के जो हालात हैं, कितना डिफरेंस और कैसे आपने कोप अप किया है सिचुएशन सुधारने में?
देखिए, मैं समझता हूँ जो हमारा पिछले आठ दस महीने में हमने जो अपना पुलिस फोर्स का मोराल थोड़ा इसको और मजबूत किया है और law and order situation के साथ निपटने के लिए उसको और एक स्ट्रॉन्ग बनाया है। बाकी क्राइम और law and order के सिचुएशंस अंडर कंट्रोल हैं और मैं नहीं समझता कि कोई हमें इस समय कोई ऐसी दिक्कत है जिसमें हम ये फील असहाय फील कर रहे हैं।
हम्म। महिला सुरक्षा की अगर बात करें तो पूरे देश में ही ये मुद्दा अहम है, तो आ, आ, आपकी रेंज में महिला सुरक्षा को लेकर किस तरह के कदम उठाए गए हैं और जब से बीजेपी गवर्नमेंट आई है महिला पुलिस चौकियां खोली गई हैं, कैसा रिस्पॉन्स लोगों का उनको मिल रहा है?
देखिए, जो महिला पुलिस स्टेशन है या जो महिला विराध अपराध को रोकथाम के लिए जितने भी स्टेप्स उठाए गए हैं उसमें बहुत ही पॉजिटिव इम्पैक्ट रहा है और बहुत ही एक पॉजिटिव रिस्पांस रहा है लोगों का। हमारे जो रेंज में सभी ज़िलों में महिला पुलिस स्टेशन है, इनफैक्ट सोनीपत में दो महिला पुलिस स्टेशन है और इसके अलावा जो ऑपरेशन दुर्गा जो आजकल चल रहा है, तो ये बहुत अच्छी पहल है पुलिस हेडक्वार्टर की और सरकार की और इससे अच्छे जो रिजल्ट्स हमें देखने को मिल रहे हैं और मेरी समझ में the women are feeling more confident.
लेकिन अमूमन देखा जाता है कि लोग कंप्लेंट करने जब पुलिस स्टेशन आते हैं तो वो पुलिस के व्यवहार से घबरा जाते हैं, बेशक वो लेडी पुलिस हो या फिर मेल पुलिस हो, तो अपनी शिकायत वो खुल के दर्ज नहीं करवा पाते या उनको शिकायत दर्ज कराने का मौका ही नहीं दिया जाता है। कम्युनिकेशन गैप कहीं ना कहीं पब्लिक और पुलिस के बीच में यहाँ नज़र आ रहा है और इसको कम करने के लिए किस तरह का कदम उठाए जाने चाहिए और आप किस तरह से इसको कोप अप कर रहे हैं?
देखिए, मैं समझता हूँ इस बात के दो पहलू हैं। एक तो ये एक जो नॉर्मल क्लासिकल बात है कहने वाली कि पुलिस सुनती नहीं है और जाते हैं तो ये नहीं होता।
फैक्चुअल है, आप किसी से भी बात
मुझे मुझे लगता है कि सिचुएशन बहुत बदल चुकी है मौके पे और इस तरह की शिकायतें हमारे पास कम आती हैं एज पुलिस ऑफिसर्स। हमारे को इस तरह की शिकायत कम आती है कि जी हम गए तो
नहीं, बट ग्राउंड लेवल पे तो रियलिटी कुछ और है।
हाँ, उस उसका मैं
एज अ जर्नलिस्ट देखा जाए, आप लोगों से पूछिए तो उनकी यही कंप्लेंट रहती है कि उनकी शिकायतें जो हैं वो दर्ज नहीं हो पाती हैं, पुलिस वाले अच्छे से ट्रीट नहीं करते।
देखिए, अगर आप प्रोबेबिलिटी देखें तो सारे शिकायतकर्ता जो पुलिस के पास आते हैं वो सही नहीं होते, ये आप ये आप भी खुद भी समझती हैं। तो अब जो आदमी सही नहीं है, जो अपनी बात सही नहीं कह रहा है, जो पुलिस को एक झूठी शिकायत कर रहा है किसी कारण से भी, जब उसके ऊपर कार्रवाई नहीं होगी तो वो दूसरों को यही बोलता है कि जी हमारी सुनवाई नहीं हो रही। तो आपको ये समझना चाहिए कि ऐसा नहीं है, जो पुलिस का काम बड़ा कठिन है। अगर आप प्रोबेबिलिटी वाइज देखें तो 40-50% लोग ऐसे हैं जो एक सच नहीं लेके आते पुलिस के सामने और फॉल्स कंप्लेंट्स लेकर के आते हैं। वो भी हमारा काम है, क्योंकि अगर हम किसी के खिलाफ फॉल्स कंप्लेंट पे एक्शन करेंगे तो फिर दूसरे किसी दूसरे के साथ इनजस्टिस होगा। तो पुलिस का काम थोड़ा कठिन है, इसलिए शिकायतें पुलिस के खिलाफ बहुत आती हैं। और जो सीएम विंडो के ऊपर अगर आप देखें, जो 25 से 30 परसेंट मेरे ख्याल शिकायतें पुलिस विभाग की हैं और जो टॉप मोस्ट लेवल्स हैं सरकार के वो काफ़ी खुश हैं कि जो पुलिस डिपार्टमेंट की जो उसकी फॉलोअप और कंप्लायंस है वो बहुत अच्छी है। तो मैं समझता हूँ इस तरह की बात नहीं है। बाकी फिर भी हम समय समय पे कदम उठाते रहते हैं ताकि एक फ्री फ्रीली लोग कंप्लेंट कर पाएँ, फ्रीली रजिस्टर कर पाएँ केसेस। हमारे हर थाने में फ्री रजिस्ट्रेशन डेस्क है, जहाँ पे जो सरकार ने सक्षम कार्यक्रम के तहत जो अनएम्प्लॉयड पोस्ट ग्रेजुएट्स हैं उनको जो उनकी उनको नौकरी, उनको कुछ काम देने का वायदा किया था, उसमें हमने उनको एंगेज करके हर पुलिस स्टेशन में शिफ्ट वाइज ड्यूटी लगाई है, जिसको अभी पुलिस मित्र कक्ष के रूप में जो स्कीम लॉन्च हो रही है। तो उसमें मैं नहीं समझता कि लोगों को कोई दिक्कत होनी चाहिए। अगर उनको हम हम खुद ही उनको एक हेल्प मुहैया करा रहे हैं ताकि वो खुद अगर उनको कंप्लेंट नहीं लिखनी आती है, कानून की बारे में जानकारी भी नहीं है, तो वो हम खुद उसको हम सक्षम बनाएंगे ताकि वो अपना हक के लिए लड़ सके।
हाँ, तो वहाँ पर हेल्प करने के लिए। जी बिल्कुल, यानी कि टाइम टू टाइम जो है वो अ, कदम उठाए जा रहे हैं कि लोगों को कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर रुक रहे हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए, आगे भी जानेंगे कि किस तरह से हरियाणा के क्राइम पर नकेल कसी जानी ज़रूरी है। आप बने रहिए हमारे साथ। Welcome after the break friends, you are watching Face to Face with me Sukhbir Simi और आज हमारे साथ हैं रोहतक रेंज के ig navdeep singh virk। उनसे बहुत सारी जानकारियां हमने ब्रेक से पहले भी ली और आइए आज फिर से उनके साथ बात करते हैं। और ट्रांसफ़र्स के बारे में बात हो रही थी नवदीप जी, ट्रांसफ़र्स के कारण और जो छुट्टियां नहीं मिलती पुलिस वालों को उनके कारण, प्रोलॉन्ग शिफ्ट्स के कारण बहुत ज़्यादा बिहेवियर में चेंज आ जाता है। पुलिस वाले स्ट्रिक्ट तो पहले होते हैं और भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाते हैं, तो उसको मैनेज करने के लिए आप किस तरह से एक्सरसाइज करते हैं?
रिसेंटली हमने शिफ्ट सिस्टम भी लागू किया है और शिफ्ट सिस्टम में ताकि सबको रेस्ट मिले और उतना ही घंटे काम, जितने घंटे एक नॉर्मल ह्यूमन बीइंग कर सकता है उतना ही घंटे काम करना पड़े, और वीकली ऑफ, हम अगर परिस्थितियाँ ख़राब ना हो, law and order situation ऐसी ना हो, अदरवाइज़ नॉर्मल सर्कमस्टांसेस में हम सबको एक वीकली ऑफ देते हैं। इस तरह से हम लोगों की, अपने जो एम्प्लॉयज़ की स्ट्रेस और वेलफेयर मेंटेन करने की कोशिश कर रहे हैं।
तो चैलेंजेस की बात करें तो आपने बताया कि law and order maintain करना खुद में ही बहुत बड़ा चैलेंज होता है। इसके डिस्पाइट पुलिस कर्मचारी या फिर अधिकारियों के लिए और किस-किस तरह के चैलेंज होते हैं? लाइक कई बार माफिया की तरफ से थ्रेटन्स आती हैं या फिर ऊपर से अधिकारियों का बहुत ज़्यादा प्रेशर होता है किसी अ, घटना को दबाने के लिए या उसको भुनाने के लिए, तो किस तरह के और स्ट्रेस आते हैं?
देखिए, मैं समझता हूँ पुलिसमैन की लाइफ में सुबह से शाम तक स्ट्रेस ही स्ट्रेस है, और जब से नौकरी में आता है तब से लेके और रिटायरमेंट तक स्ट्रेस ही स्ट्रेस है। बहुत तरह के स्ट्रेस हैं और आप देखिए जैसे ट्रैफिक कांस्टेबल जो चौराहे पे खड़ा रहता है, वो कितनी कठिन परिस्थितियों में वो काम करता है। धूप भी है, धुआं भी है, पसीना भी आ रहा है, लोग बात भी कम मानते हैं। वहाँ से लेकर के और जो एक इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है जिसको कुछ डिसीजंस लेने हैं, कुछ कठिन डिसीजंस लेने हैं, किसी को गिरफ्तार करना है, कुछ और कार्रवाई करनी है, तो आप समझते हैं हर मोड़ पे, हर स्टेप पे एक पुलिस ऑफिसर की नौकरी कठिन है और स्ट्रेसफुल है।
पुलिस डिपार्टमेंट पर करप्ट होने का धब्बा हमेशा से ही लगा रहता है। बहुत सारे ऐसे पुलिस ऑफिसर्स भी हैं जो बहुत ज़्यादा ईमानदार है और कुछ एक पुलिस ऑफिसर्स की वजह से पूरे डिपार्टमेंट पर ये दाग लगा हुआ है।
देखिए, पुलिस डिपार्टमेंट समाज का एक पार्ट है और मैं ये कहूँगा कि जितना करप्ट हमारा समाज है उतना ही करप्ट पुलिस डिपार्टमेंट है, और जितना ईमानदार हमारा समाज है उतना ही ईमानदार पुलिस डिपार्टमेंट है। तो पुलिस में जो लोग हैं वो इस समाज के बाहर के नहीं हैं, उनकी जो कार्यशैली है, उनकी सोच उस समाज जितनी ही है। और अगर सरकार में बहुत सारे सर्वेज भी हुए हैं करप्शन के ऊपर, और उसमें पहले पाँच छः डिपार्टमेंट्स में पुलिस डिपार्टमेंट का नाम कभी नहीं आया है। तो शायद आपको मेरा आपको जवाब मिल गया होगा कि ठीक है, जितनी करप्शन समाज में है हमारी उतनी करप्शन हो सकता है पुलिस डिपार्टमेंट में भी हो, लेकिन it is not topping the charts.
Haryana की बड़ी सीमा पंजाब से लगती है और पंजाब में जिस तरह से नशेखोरी की प्रॉब्लम है बहुत ज़्यादा बड़ी हुई है और वो हरियाणा में भी कहीं ना कहीं पैर पसार रहे हैं, उस पर कंट्रोल करने के लिए क्या खास कदम उठाए जा रहे हैं?
देखिए, जो ड्रग्स की हमारे समाज में जो चुनौती है बड़ी रियल है और उसको हम बड़ी सीरियसली ले रहे हैं। और हमने अपनी रेंज में हर डिस्ट्रिक्ट में एक स्पेशल टीम ड्रग्स के लिए और जो इलीगल आर्म्स है इसमें दो अलग अलग स्पेशल टीम्स हमने अभी रिसेंटली बनाई हैं और हम इसको बहुत सीरियसली ले रहे हैं। और हमारी कोशिश ये रहेगी इसमें जो मेन लोग हैं, जो लीडर्स हैं इन्वॉल्व हैं, जो इसको पीछे से चलाते हैं, उनकी तक उन तक पहुंचा जाए ताकि इस पर अंकुश लगाया जा सके।
बड़ी हस्तियां जो तो उन तक पहुंचने में भी तो बहुत सारे चैलेंजेस होंगे, आपको भी सौ बार सोचना पड़ता होगा कि आपके सामने तथ्य होते हैं बहुत सारे, लेकिन फिर भी आप एक्शन नहीं ले पाते।
नहीं, मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा कि किसमें किसमें किसका हाथ है, लेकिन जो भी चीज़ें सामने आएंगी उसमें हम एज़ पर लॉफुल।
चलिए, जाट आरक्षण की बात करते हैं। हरियाणा में बहुत ही बड़ी चुनौती रहा है। 2016 की बात करें, अभी बीते दिनों की बात करें तो बहुत ही ज़्यादा उपद्रव पूरे हरियाणा में यहाँ देखने को मिला है। लेकिन दर्शकों को भी ये बात बता दें कि रोहतक एक ऐसा एकमात्र ज़िला रह गया था जहाँ पर कोई भी उपद्रव नहीं हुआ, कोई भी अप्रिय घटना यहाँ पर नहीं हुई। तो किस तरह से मैनेज किया गया रोहतक के law and order को, ये आपसे जानना चाहेंगे।
देखिए, इस बार जो एजिटेशन जो 2017 में जो इस बार धरने शुरू हुए थे उनतीस जनवरी को और वो अंत में 20 मार्च को जो दिल्ली कूच की कॉल थी उससे पहले जो बातचीत हुई, समझौता हुआ और उस पर जो है एक कॉम्प्रोमाइज़ हुआ, उससे ख़त्म हुआ। तो ये करीबन दो महीने का जो समय था हमारे लिए बहुत ही चुनौतीपूर्ण समय था और इसमें मैं समझता हूँ कि पूरी रोहतक रेंज के पुलिस के अधिकारियों ने, वो चाहे मेरे एसपीज़ हैं, डीएसपीज़ हैं, एसएचओज़ हैं और कांस्टेबल तक जितने भी हमारे अधिकारी हैं, हमने एक टीम की तरह काम किया। इसके अलावा जो हमारे पास करीब पचासी पैरामिलिट्री कंपनीज रोहतक रेंज में डिप्लॉयड थी। पचासी पैरामिलिट्री कंपनीज का मतलब करीबन नौ से दस हज़ार लोग पैरामिलिट्री के डिप्लॉयड थे। उन्होंने भी बहुत अच्छा हमारा साथ दिया। तो हमने एज अ टीम काम किया। हमारे को अपना टारगेट क्लियर कर था कि हमें law and order की स्थिति किसी भी हालात में बिगड़ने नहीं देनी है। क्या हम कर सकते हैं, क्या हमारी कानूनी शक्तियां हैं, किस परिस्थिति में हमें क्या करना है, उसके बारे में मेरे लेवल से और एसपीज़ के लेवल से बिल्कुल क्लियर इंस्ट्रक्शंस थे सबको, किसी को कोई डाउट नहीं था। हमारी जो फिजिकल प्रिपेयर्डनेस थी in terms of arms and ammunition, anti riot equipment, tear gas equipment, वो सब भी बहुत उम्दा प्रकार की थी। तो और उसके अलावा मेनली हमारा जो मोराल था और जो मेंटल एक प्रिपेयर्डनेस थी वो हमने सबने बहुत अच्छी रखी हुई थी अपने। इसकी वजह से मैं समझता हूँ कि ये परिस्थितियाँ इस तरह से नहीं बन बनी कि कोई इस तरह की अप्रिय घटना हुई और इसलिए हम सक्सेसफुल हो पाए।
जी बिल्कुल, ये एक प्रेरणादायक बात है कि इतने बड़े जाट आंदोलन के बावजूद भी रोहतक बिल्कुल अछूता रह गया, law and order बिल्कुल सही तरीके से मेंटेन था। तो नवदीप जी, जाते जाते हम चाहेंगे कि आप अपनी तरफ से कोई मैसेज देना चाहें तो।
मेरा पब्लिक के लिए सिर्फ यही मैसेज है कि वो एडमिनिस्ट्रेशन को एक अपना पार्ट समझें और ये ना समझें कि सारे अधिकारी गलत ही काम करते हैं। बहुत सारे अधिकारी अच्छा काम करते हैं और अच्छा काम करना चाहते हैं, उनके साथ कोऑपरेट करें। और अधिकारी, साथी अधिकारियों के लिए मेरा यही मैसेज है कि सब लोग ईमानदारी से, सिंसियरिटी से अपना काम करेंगे तो हम एक अच्छा समाज बना पाएंगे।
जी बिल्कुल, शुक्रिया नवदीप जी हमारे साथ जुड़ने के लिए साक्षात्कार में, और बहुत सारे सवालों के जवाब भी हमारे पब्लिक को मिल गए होंगे, जनता को मिल गए होंगे कि किस तरह से पुलिस अपना कार्य कर रही है law and order maintain करने के लिए, किस तरह से दिन रात पुलिस कर्मचारी तत्पर रहते हैं। तो फेस टू फेस के आज के एपिसोड में फिलहाल इतना ही। इसी के साथ हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार।